Hello everyone, I hope you all are doing well and welcome back to my YouTube channel Jha Study Classes. Today in this video, we are going to see the solution of question number 1 to 14 of chapter Accounting Ratio. So start with question number 1 and the topic is liquidity ratio. So इसके प्रीवियस वाले वीडियो में मैंने इस चैप्टर से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट फार्मूला है मैंने उसमें प्रोवाइड कर दिया है और उसमें आपने ये भी देखा कि लिक्विडिटी रेशियो जो है वो क्या है, मतलब जो भी अकाउंटिंग रेशियो टोटल कितने हैं, जैसे कि फोर थे, उसके अंदर जो भी सब डिवीजन उसको किए गए थे वो सारी चीज़ें हमने देखा था, क्या क्या नेम है उसके और सारे इंपॉर्टेंट फार्मूला। ये जो चैप्टर है ना, इसमें सिर्फ आपको फार्मूला लर्न होना चाहिए। फार्मूला लर्न है इट मीन्स दैट आप इजीली बना सकते हो। सो प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखना, बुक को अच्छे से पढ़ लेना और सारे इंपॉर्टेंट फार्मूला को एक जगह नोट डाउन कर लेना और उसको अच्छे से लर्न करना, उसके बाद ही सोल्यूशन स्टार्ट करना। चलिए स्टार्ट करते हैं। लिक्विडिटी रेशियो हमारा टॉपिक है, क्वेश्चन नंबर वन जो करंट रेशियो से रिलेटेड है। इन्फॉर्मेशन दी गई है हमें, जो भी चीज़ है, एसेट्स है, जो भी लाइबिलिटीज है दी गई है, हमें करंट रेशियो को कैलकुलेट करना है। चलिए वन नंबर का सोल्यूशन देख लेते हैं। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर वन का सॉल्यूशन। हमें क्वेश्चन में पूछा है करंट रेशियो, जिसका फॉर्मूला होता है current asset by current liabilities. तो इसके लिए हमें पता होना चाहिए करंट एसेट कैसे निकलेगा और करंट लाइबिलिटीज। सारे फॉर्मूला मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में प्रोवाइड किया, अच्छे से करना और यहाँ से आप सॉल्यूशन देख लो, क्योंकि अगर मैं बार बार आप फार्मूला पढ़ूंगी फिर तो बहुत ज़्यादा वीडियो लॉन्ग हो जाएगा, इसलिए मैंने प्रीवियस वीडियो में पहले फार्मूला प्रोवाइड किया था। पहले करंट एसेट टोटल निकाल लोगे, फिर करंट लाइबिलिटीज़ निकाल लोगे और उसके बाद आपको क्या है करना है, करंट रेशियो निकालना है, जिसका फार्मूला होता है current assets by current liabilities. आप जब डिवाइड करोगे तो आपका निकल जाएगा रेशियो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू जो है ना, उसका टॉपिक है लिक्विड रेशियो और क्विक रेशियो। तो ये क्या होता है, जब हम करंट रेशियो निकालते हैं ना तो उसमें current asset by current liabilities करते हैं, लेकिन जो क्विक रेशियो या लिक्विड रेशियो बोले तो जब हम करंट एसेट्स में से इन्वेंट्री को और प्रीपेड एक्सपेंसेस को लेस कर देते हैं, उसके बाद जो हमारा आता है ना उसका फॉर्मूला में जब यूज होगा तो हमारा क्विक रेशियो निकल आएगा। ठीक है, तो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपके बुक में दी गई है, चलिए इसका भी सोल्यूशन देख लेते हैं। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर टू का सोल्यूशन। क्विक रेशियो का क्या होता है, liquid asset by current liabilities. Liquid asset का फॉर्मूला क्या होता है, करंट एसेट्स में से जब आप इन्वेंट्री और प्रीपेड एक्सपेंसेस को लेस करोगे तो आपका लिक्विड एसेट निकल आएगा। ठीक है, उसके बाद quick ratio is equal to liquid asset जो आपका ये आया है बाय करंट लाइबिलिटीज, और आपका रेशियो निकल जाएगा क्वेश्चन नंबर टू का। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन, अब क्वेश्चन नंबर क्या है हमारा, थ्री है। यहाँ पे बैलेंस शीट दी गई है एक्स लिमिटेड की, तो यहाँ पे आपकी सारी लाइबिलिटीज है, यहाँ पे सारी एसेट्स है, हमें क्विक रेशियो निकालनी है। चलिए इसका भी सोल्यूशन देखते हैं।
ये हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है। क्विक रेशियो क्या होगा? करंट एसेट्स माइनस इन्वेंट्रीज, यहाँ पे सिर्फ दी गई है, प्रीपेड दी रहती है तो उसको भी लेस करते हैं, लेकिन यहाँ पे सिर्फ इन्वेंट्रीज मतलब कि जो स्टॉक होती है ना वो, और करंट लाइबिलिटीज हमारा जो है उसको ऐड कर लेंगे। फिर हमारा क्विक रेशियो का फॉर्मूला क्या होता है? Quick asset by current liabilities. ये हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री का सॉल्यूशन है। Now move to the next question. Question number four, यहाँ पे है Sonu limited has a current ratio of three is to one. If its stock is forty thousand and its total current liabilities are seventy five thousand, find out its quick ratio. हमें क्विक रेशियो निकालना है, करंट रेशियो दिया हुआ है, ठीक है, और लाइबिलिटीज दिया है, स्टॉक दिया है। चलिए इसका सोल्यूशन देखते हैं। तो ये रहा हमारा फोर नंबर का सोल्यूशन। देखिए करंट रेशियो हमें पता है three is to one, current asset नहीं पता बट करंट लाइबिलिटीज पता है। तो आप एक्स मान लोगे करंट एसेट को और एक्स आपका निकल आएगा जो करंट एसेट है। चलिए करंट एसेट आपको पता है, आपको फाइनली निकालना क्या है? Quick ratio. Quick ratio is equal to quick asset by current liabilities. Current liabilities आपको पता है, आपने अभी करंट एसेट्स तो निकाल लिया, उससे जब आप लेस कर दोगे जो भी आपकी इन्वेंट्री स्टॉक दी रहती है, आपका निकल जाएगा क्या? क्विक एसेट। फिर उसका बाद आप फॉर्मूला लगा लो, quick ratio is equal to जो आपकी क्विक एसेट आई है बाय करंट लाइबिलिटीज। ये हमारा फोर नंबर का सोल्यूशन है। बहुत ही ईजी है, बस आपको अच्छे से समझना है इन्फॉर्मेशन में क्या दिया है और आपको क्या फाइंड आउट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव नंबर। देखिए फाइव नंबर क्वेश्चन जो है ना, यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, उसके अकॉर्डिंग आपको रीजन बतानी है। जो भी वो केस दिया है उसके अकॉर्डिंग आपको रीजन बतानी है। तो ये बहुत ही ईजी है, आप बुक में अच्छे से पढ़ लोगे, आप सारे के आंसर इजीली दे सकते हो। चलिए अब सिक्स नंबर से देखते हैं। Current ratio and liquid ratio हमें दोनों फाइंड आउट करना है। वर्किंग कैपिटल जो पोजीशन है कंपनी की वो दी गई है, creditor, bank overdraft, stock, debtors, cash. और उसके बाद हमें क्या करना है, current ratio and quick ratio दोनों निकालनी है। चलिए सोल्यूशन देखते हैं इसका। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स का सोल्यूशन। करंट एसेट निकाल लेंगे तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, stock plus debtor plus cash, आपका करंट एसेट आ जाएगा। करंट लाइबिलिटीज क्या करेंगे, creditor plus bank overdraft add कर लेंगे, हमारा करंट लाइबिलिटीज आ जाएगा। उसके बाद आप करंट रेशियो भी निकाल सकते हो, क्या हो जाएगा, current assets by current liabilities, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। उसके बाद हमें क्या बोला है, क्विक रेशियो भी निकालना है। उसके लिए करंट लाइबिलिटीज तो ठीक है, लेकिन क्विक एसेट तो निकालना पड़ेगा। तो क्विक एसेट के लिए क्या करेंगे, करंट एसेट से हम स्टॉक लेस कर देंगे, क्या, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ स्टॉक दिया हुआ है, अगर प्रीपेड एक्सपेंसेस देता तो उसको भी लेस करते। उसके बाद आप क्विक रेशियो निकाल लोगे। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स का सोल्यूशन है। बहुत ही ईजी है, बस आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number seven, a business has a current ratio of three is to one. Its net working capital is four lakh and its stock are valued at two lakh and fifty thousand. Current calculate quick ratio. ठीक है, इसमें हमें क्विक रेशियो निकालनी है। चलिए इसका भी सोल्यूशन देखते हैं।
ये रहा हमारा सेवन नंबर का सॉल्यूशन। करंट रेशियो जो है वो थ्री इज टू वन दिया है। इट मीन्स दैट अगर लाइबिलिटीज एक्स है तो करंट एसेट कितना हो जाएगा, थ्री एक्स। वर्किंग कैपिटल जो है वो दिया हुआ है हमें फोर लाख, तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, current assets minus current liabilities. यहाँ से हमारा एक्स का वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। तो अगर एक्स जो है हमारा टू लाख आ रहा है तो करंट लाइबिलिटीज अगर हमारा टू लाख है तो करंट एसेट्स कितना होगा, थ्री एक्स है ना, हमने यहाँ पे लिया है ना, तो कितना हो जाएगा, सिक्स लाख। और क्विक एसेट निकालना है हमें तो current assets minus stock, stock की वैल्यू यहाँ पे दी गई है, आपका निकल जाएगा क्विक एसेट। उसके बाद आप क्विक रेशियो निकाल सकते हो। क्या होता है formula, quick asset by current liabilities. बस इसमें आपको फॉर्मूला अच्छे से लर्न रखना है। ये हमारा सेवन नंबर का सॉल्यूशन है। Now the next question, next question number eight, calculation of current assets, liquid assets and current liabilities. चलिए यहाँ पे क्या है ना, अब कुछ उल्टा किया है, यहाँ पे रेशियो दे दिया आपको। अब आपको करंट एसेट्स की वैल्यू क्या होगी, लिक्विड एसेट्स की क्या होगी, करंट लाइबिलिटीज की क्या होगी, वो चीज़ें फाइंड आउट करना है। एट नंबर में आप देखो करंट रेशियो आपका दिया हुआ है, एसिड रेशियो जो कि क्विक रेशियो कहते हैं वो भी दिया हुआ है, और इन्वेंट्री की वैल्यू मतलब स्टॉक जो बोलते हैं ना वो दिया हुआ है। हमें क्या करना है, current asset and total current liabilities find out करना है एट नंबर में। चलिए इसका सोल्यूशन देखते हैं। ये रहा हमारा एट नंबर का सॉल्यूशन। करंट रेशियो गिवन है आपको, तो अगर मान लीजिए करंट लाइबिलिटीज एक्स है तो करंट एसेट कितना हो जाएगा, थ्री पॉइंट फाइव एक्स, राइट। और एसिड टेस्ट रेशियो जो है वो टू इज टू वन दिया है। तो सपोज that आपका तो आपने करंट लाइबिलिटीज तो दोनों में बेस होता है, तो अगर एक्स है तो यहाँ पे लिक्विड एसेट कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, राइट। अब आपको पता है लिक्विड एसेट का formula current assets minus inventory, ठीक है। लिक्विड एसेट कितना है, टू एक्स, करंट एसेट्स कितना है आपका थ्री पॉइंट फाइव एक्स, और इन्वेंट्री का वैल्यू दिया हुआ है थर्टी थाउजेंड। यहाँ से अगर आप एक्स का वैल्यू निकालते हो तो वो आपका कितना निकल आता है, ट्वेंटी थाउजेंड। तो करंट लाइबिलिटीज एक्स है ना, तो वो हमारा ट्वेंटी थाउजेंड हो जाएगा, और करंट एसेट्स क्या हो जाएगा आपका, करंट एसेट्स आपका जो है वो थ्री पॉइंट फाइव एक्स था, तो आप थ्री पॉइंट फाइव से उसको इंटू कर दो ट्वेंटी थाउजेंड को, तो आपका करंट एसेट निकल आएगा। बहुत ही ईजी है, बस आपको इन्फॉर्मेशन अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। ये हमारा एट नंबर का सॉल्यूशन है। अगर आप इन्फॉर्मेशन अच्छे से पढ़ोगे फिर आपको पता लगेगा कि कहाँ पे कौन सा मेथड हमें कौन सा फार्मूला कहाँ यूज करना है। तो ये हमारा एट नंबर का है सॉल्यूशन। नेक्स्ट देखते हैं question number nine. A business has a current ratio of three is to one, quick ratio भी दी गई है one point two is to one and working capital one lakh eighty thousand दी गई है। करंट लाइबिलिटीज एंड स्टॉक हमें कैलकुलेट करना है क्वेश्चन नंबर नाइन में। चलिए इसका सोल्यूशन देखते हैं।
ये रहा question number nine, current ratio दिया गया है थ्री इस टू वन। तो अगर करंट लाइबिलिटी एक्स है तो करंट एसेट क्या हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा। वर्किंग कैपिटल दिया है जिसका फॉर्मूला आता है current assets minus current liabilities. यहाँ से अगर आप निकालोगे तो एक्स की वैल्यू निकल आएगी जो कि नाइन्टी थाउजेंड है, और आपने एक्स किस चीज़ को माना है, करंट लाइबिलिटीज को, तो करंट लाइबिलिटीज कितना हो जाएगा नाइन्टी थाउजेंड। करंट एसेट्स तब कितना हो जाएगा, क्योंकि आपने थ्री एक्स माना है तो current asset is equal to कितना हो जाएगा two lakh and seventy thousand, क्योंकि नाइन्टी थाउजेंड को आप थ्री से मल्टीप्लाई करो तो टू लाख सेवेंटी थाउजेंड आ जाएगा। अब जो दूसरा हमें इंपॉर्टेंट काम करना है वो क्विक रेशियो दिया हुआ है हमें, तो आप वहाँ से करंट लाइबिलिटीज दिया गया है तो एसेट्स आप निकाल सकते हो, है ना। एसेट्स क्या हो जाएगा वन पॉइंट टू एक्स है ना, तो क्या हो जाएगा ninety thousand into one point two, तो यहाँ से आपका एसेट्स निकल आएगा। अब स्टॉक आपको फाइंड आउट करना है, स्टॉक की फॉर्मूला क्या हो जाएगी, करंट एसेट से जब आप लिक्विड एसेट लेस करोगे तो स्टॉक तो निकल जाएगा, दोनों की वैल्यू आपके पास है और आपका स्टॉक का जो आंसर है वो भी आ जाएगा। ये हमारा नाइन नंबर का सोल्यूशन है, बहुत ही इजी है, बस आपको अच्छे से इंफॉर्मेशन स्टेप बाय स्टेप पढ़ना है। Now the next question, next question number ten. यहाँ पे करंट रेशियो है एक्स लिमिटेड के पास कितना four point five is to one, quick ratio कितना है थ्री इस टू वन है, और इन्वेंट्री जो स्टॉक भी आप कह सकते हो वो सेवेंटी टू थाउजेंड है वैल्यू। हमें क्या करना है, current asset and total current liabilities find out करना है। चलिए टेन नंबर का सोल्यूशन देखते हैं। ये रहा हमारा टेन नंबर। देखिए सबसे पहले क्या है हमारे पास, करंट रेशियो है four point five is to one given दिया है। करंट लाइबिलिटीज अगर आप एक्स मानते हो तो करंट एसेट कितना हो जाएगा फोर पॉइंट फाइव एक्स, और क्विक रेशियो भी दिया है थ्री इस टू वन, तो क्विक एसेट्स जो है वो कितना हो जाएगा थ्री एक्स हो जाएगा। अब देखिए लिक्विड एसेट जो है या क्विक एसेट बोलिए उसका फॉर्मूला क्या होता है, करंट एसेट्स माइनस इन्वेंट्री। चलिए यहाँ पे थ्री आपका जो लिक्विड एसेट आपने थ्री एक्स माना है, करंट एसेट को आपने फोर पॉइंट फाइव एक्स माना है और इन्वेंट्री की वैल्यू दी गई है। यहाँ से आपकी एक्स की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी जो कि आपकी फोर्टी एट थाउजेंड आएगी, ठीक है। तो करंट लाइबिलिटीज क्या है, आपने एक्स ही तो माना है, तो फोर्टी एट थाउजेंड आपका हो गया करंट लाइबिलिटीज। उसके बाद करंट एसेट्स निकालना है तो क्या हो जाएगा, करंट एसेट आपने फोर पॉइंट फाइव एक्स माना है तो फोर पॉइंट फाइव में फोर्टी एट थाउजेंड से आप मल्टीप्लाई करो तो आपकी करंट एसेट्स निकल आएगी। ये हमारा टेन नंबर का सॉल्यूशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन से आपकी टॉपिक जो है वो है कैलकुलेशन ऑफ स्टॉक, ठीक है। स्टॉक को कैलकुलेट करने के लिए क्विक रेशियो दिया हुआ है, करंट एसेट्स दिया है, करंट लाइबिलिटीज दिया है, कैलकुलेट क्या करना है, स्टॉक की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। चलिए सोल्यूशन देखते हैं इसका।
ये हमारा 11 नंबर है। तो आप स्टॉक की वैल्यू एक्स मान सकते हो। क्विक रेशियो आपको दिया हुआ है 1.5 दिया हुआ है ना, इसका मतलब आप समझ लो 1.5 इज टू वन है, कुछ नहीं दिया तो नीचे आप 1 मान सकते हो ना। उसका जो फार्मूला है वो quick asset by current liabilities, current liabilities की हमें इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है, इसके थ्रू आप करंट एसेट निकाल लोगे और जब आपके पास जो है सॉरी क्विक एसेट निकाल लोगे और आपको अब स्टॉक निकालना है तो स्टॉक क्या होगा, current assets minus quick assets, ठीक है, फिर यहाँ से आपका एक्स निकल आएगा। ये हमारा 11 नंबर का सॉल्यूशन है। मैं बार बार कह रही हूँ इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो है वो है हमारा फार्मूला। बस फार्मूला आपको अच्छे से लर्न होना चाहिए कि कौन सा फार्मूला कहाँ अप्लाई करना है। जो गिवन इन्फॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंग अलग अलग टाइम अलग अलग फार्मूला अप्लाई करना होता है। नेक्स्ट 12 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 में क्या है कि करंट रेशियो दिया हुआ है two point five is to one, liquid ratio भी है one point five is to one, current liabilities है 15,000, कैलकुलेट क्या करना है, current asset and stock calculate करना है। चलिए देख लेते हैं इसका भी सोल्यूशन। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 12 का सोल्यूशन। करंट रेशियो दिया हुआ है, करंट लाइबिलिटीज भी है, तो यहाँ से आप करंट एसेट्स फाइंड आउट कर लोगे। उसके बाद क्विक रेशियो क्या है आपके पास है, वहाँ से आपको क्या निकल जाएगा, क्विक एसेट आप फाइंड आउट कर सकते हो। पहले ये दोनों निकालोगे तब तो स्टॉक निकालोगे, क्योंकि जब आप लेस करते हो करंट एसेट्स को क्विक एसेट से जब आप लेस करोगे तो फिर आपका क्या होता है, स्टॉक निकल जाता है। आफ्टर that stock आप फाइंड आउट करोगे, करंट एसेट लेस कर दोगे किस चीज़ में, क्विक एसेट, तो आपका निकल आएगा स्टॉक की वैल्यू। ये हमारा 12 नंबर का सोल्यूशन था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 में क्या है, current assets and current liabilities की रेशियो जो है वो one point five is to one है। मतलब कि करंट रेशियो इतना है और उसके साथ साथ आपको ये भी इंफॉर्मेशन दे दिया कि करंट एसेट्स कितना है और करंट लाइबिलिटीज कितना है, ठीक है। अब क्या है, हमें क्या करना है, करंट रेशियो जो है टू इज टू वन दिया गया है। अब कितना हमें करना है पेमेंट ताकि ये हमारा टू इज टू वन आ जाए। चलिए इसका सोल्यूशन देखते हैं। ये हमारा 13 नंबर है, करंट रेशियो दिया है, current assets by current liabilities, ठीक है। अब पेमेंट सपोज that कि हमें एक्स करना है, क्लियर है। तो सपोज that कि आपका पेमेंट आपको एक्स करना है, तो आपको पता है कि रेशियो में क्या होता है, मल्टीप्लाई करो तो ऊपर नीचे दोनों सेम नंबर से, लेस करो ऐड करो ये कुछ भी, तो यहाँ पे दोनों तरफ एक्स लेस कर देंगे, तो इस तरीके से क्वेश्चन बनेगा। फिर आपका वैल्यू निकल आएगा कि कितना हमें जो है अमाउंट पेमेंट करना है। ये हमारा 13 नंबर का सोल्यूशन है। Now the next question, question number 14 में क्या है, करंट एसेट्स कंपनी की दी गई है, करंट रेशियो भी दिया हुआ है, लिक्विड रेशियो भी दिया है। हमें क्या कैलकुलेट करना है, current liabilities, liquid assets and inventory, total 3 चीज़ें फाइंड आउट करना है। चलिए इसका सोल्यूशन देखते हैं।
ये रहा हमारा फोर्टीन नंबर, करेंट रेशियो दिया है, करेंट एसेट्स दिया है, तो करेंट लाइबिलिटीज निकालना है तो क्या करोगे, आप खुद से भी इक्वेशन बना के देख सकते हो। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, करेंट एसेट्स को जब आप डिवाइड कर दोगे थ्री से तो आपका तो करंट लाइबिलिटीज निकल आएगा, है ना, क्योंकि आपको फॉर्मूला पता है ना क्या होता है फॉर्मूला करंट रेशियो का, आपका होता है current assets by current liabilities. यहाँ पे थ्री वन दिया हुआ है, इसकी वैल्यू आपके पास है, ठीक है, ये हमें फाइंड आउट करना है। तो जब क्रॉस मल्टीप्लाई आप करोगे तो आप खुद देखोगे कि आपका इस तरीके से इक्वेशन बनेगा कि current liabilities is equal to क्या हो जाएगा, करंट एसेट्स बाय जो हमारा ये थ्री वाला है वो नीचे आ जाएगा, डिवाइड करोगे तो आपकी करंट लाइबिलिटीज निकल आएगी। उसके बाद क्विक रेशियो आपकी दी गई है यहाँ पे, तो यहाँ से देखो क्विक रेशियो यहाँ पे one point two five is to one है और आपने यहाँ पे लाइबिलिटीज निकाल लिया, तो quick asset is equal to क्या हो जाएगा, वही क्रॉस मल्टीप्लाई वाला फिर से करोगे तो यहाँ पे आपका जब फाइव लाख आप इंटू कर दोगे वन पॉइंट टू फाइव को तो आपकी क्विक एसेट फाइंड आउट हो जाएगी। खुद सोचो, इक्वेशन खुद से भी लिख सकते हो। जैसे क्विक रेशियो का फॉर्मूला क्या होता है, क्विक एसेट्स, ठीक है, बाय करंट लाइबिलिटीज, ठीक है, और यहाँ पे one point two five by one दिया है। जब आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो ये तो इधर चला आएगा, ठीक है, तो ये आपका क्विक एसेट हो गया, ये दोनों इंटू के फॉर्म में हो जाएगा, तो इसी दोनों के इंटू करोगे तो आपका क्विक एसेट निकल आएगा। वही चीज़ यहाँ पे किया गया है। उसके बाद क्या करना है आपको, इन्वेंट्री जो स्टॉक है उसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, जिसका फॉर्मूला आता है current assets minus liquid asset, दोनों आपके पास वैल्यू है, आपकी जो है इन्वेंट्री की वैल्यू निकल आएगी। ये हमारा जो है फोर्टीन नंबर का सॉल्यूशन है, ठीक है। सो ओवरऑल आज की वीडियो में हमने question number one to fourteen देखा, जिसकी टॉपिक थी activity ratio. That's all for today. Please like this video, also subscribe my channel. Thanks for watching the video.